गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट ग्रेड का एक टॉपिक है Plato. Plato के बारे में हम वैसे बहुत कुछ पढ़ चुके हैं ग्रेजुएशन के अंदर। आज अपन देखते हैं Plato के कुछ खास इम्पोर्टेंट। Plato का असली नाम अरिस्टोक्लिस था, जिसका तात्पर्य सबसे अच्छा व प्रसिद्ध है। Plato का असली जो नाम था वो क्या था? अरिस्टोक्लिस, और इसका तात्पर्य था सबसे अच्छा या प्रसिद्ध। Plato को मानकीय या नॉर्मेटिव राजनीतिक सिद्धांत का जनक यानी राजनीतिक दर्शन का जनक कहा जाता है। Plato को राजनीतिक सिद्धांत का जनक भी कहा जाता है। दूसरा क्या है? Plato को दार्शनिक या नैतिक आदर्शवाद का संस्थापक भी माना जाता है। Plato को दार्शनिक या नैतिक आदर्शवाद का संस्थापक भी माना जाता है, क्योंकि उसने इंद्रिय जनित भौतिक जगत से परे एक शाश्वत सार्वभौमिक विश्व के विचार से ज़्यादा वरीयता दी थी। इसका रीज़न है, इनका जीवन परिचय देख लेते हैं अपन। मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि मैं असंस्कृत गैर यूनान की बजाय यूनान में जन्मा, दास की बजाय नागरिक के रूप में, स्त्री की बजाय पुरुष के रूप में जन्मा, किंतु सबसे अधिक धन्यवाद कि मैं सुकरात के युग में जन्मा। ये कौन कहता है? Plato कहता है। Plato की ये बात कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछी जाती है। ये इनका एक स्टेटमेंट है। Plato ईसा से 428 साल पहले एक अभिजात परिवार में पैदा हुआ। जब Plato पैदा हुआ उस समय लोकतांत्रिक एथेंस, जहां Plato का जन्म हुआ था, स्पार्टा के साथ भयंकर युद्ध में लगा हुआ था। जिस समय Plato का जन्म होता है उस समय स्पार्टा के अंदर भयंकर युद्ध होता है, जिसे पेलोपोनेसियन युद्ध कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? पेलोपोनेसियन युद्ध कहा जाता है। 28 वर्ष तक चले इस युद्ध ने एथेंस का पतन कर दिया। 28 इयर्स तक यहाँ पे युद्ध होता है और फिर एथेंस का पतन हो जाता है। युवा अवस्था में Plato राजनीति में जाने की महत्वाकांक्षा रखता था, पर वह सुकरात का शिष्य बन गया। ये किसका शिष्य बन जाता है? Plato सुकरात का शिष्य बन जाता है। Plato ने अपनी युवावस्था में दो असफल सरकारें देखी। Plato ने अपनी युवा अवस्था के अंदर दो असफल सरकारें देखी थी, जिसके अंदर पहली थी 30 लोगों का शासन, the rule of thirty, 30 लोगों का शासन तथा उसके बाद लोकतांत्रिक सरकार। उसके बाद एक सरकार आई थी लोकतांत्रिक सरकार, जिसके बारे में प्रथम शासन ने उसके गुरु सुकरात को युवाओं को पथभ्रष्ट करने के आरोप में फंसाया था, जबकि लोकतंत्रवादियों ने अपवित्रता व अनैतिकता के अभियोग में जहर का प्याला दिया। इन घटनाओं से युवा Plato को राजनीति से विमुख कर दिया। इन सभी घटनाओं के कारण Plato राजनीति से विमुख हो जाता है और सुकरात के मृत्युदंड, स्वसुरक्षा की चिंता व राजनीति से मोहभंग के कारण Plato 11 साल तक इटली और सिसिली, मिस्र आदि स्थानों पर भटकता रहता है, दूसरी जगह चला जाता है।
तीन सौ अट्ठाईस ईस्वी पूर्व वह वापस एथेंस लौटता है। एथेंस में उसके यूरोप में प्रथम विश्वविद्यालय के रूप में एकेडमी की स्थापना है। सबसे पहले जब एथेंस आता है तीन सौ अट्ठासी के अंदर, तब वो विश्वविद्यालय के रूप में एक एकेडमी की स्थापना करता है। अकादमी के दरवाजे पर लिखा होता है, जिन लोगों को गणित का ज्ञान नहीं है वे अंदर ना आए। और वो अपने दरवाजे पर स्पष्ट लिख देता है कि जिन लोगों को गणित का ज्ञान नहीं है वो अंदर प्रवेश ना हो। तीन सौ सड़सठ पूर्व के आसपास यानी अपनी प्रौढ़ावस्था में Plato सायराक्यूज के नए शासक डायोनिसियस को दार्शनिक शासक की कला सिखाने के लिए सिसली गया था। इसके बाद थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन के अंदर वो सायराक्यूज के एक शासक डायोनिसियस को दार्शनिक शासन की कला सिखाने के लिए कहा जाता है, सिसली जाता है। वहाँ उसके दो बार असफल प्रयास किए, अस्सी वर्ष की आयु में उसका देहांत हो जाता है। और कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं अपन सॉफिस्ट के बारे में। 500 ईस्वी पूर्व जब एथेंस में लोकतंत्र का उत्कर्ष हुआ तो वहाँ विचार स्वतंत्रता आई। इस विचार स्वतंत्रता के कारण वहाँ सॉफिस्ट विचारक पैदा हुए। तो ये Plato के बारे में कुछ जानकारी थी और कुछ जानकारी और अपन यहाँ से कवर करेंगे अभी। तो देखते हैं क्या है इसके बारे में। सॉफिस्ट के बारे में है, ये सॉफिस्ट भ्रमणशील शिक्षक थे। इन्हें आधे पत्रकार, आधे प्रोफेसर एवं विचारक कहा जा सकता है। ये गैर यूनानी थे, अतः इन्हें मैटिक्स कहा जाता है। जो ये सॉफिस्ट थे इनको मैटिक्स भी कहा जाता है। यूनानी स्वयं को हेलेनिक कहते थे। जो यूनानी थे वो स्वयं को क्या कहते थे? हेलेनिक कहते थे। यह प्रोफेसर धन के बदले एथेंस के युवाओं को वाक्पटुता व तर्क विद्या सिखाते थे। ये जो प्रोफेसर थे इनको वाक्पटुता की शिक्षा देते थे। प्रोटागोरस, जॉर्जियास, थ्रेसीमैक्स आदि प्रसिद्ध सॉफिस्ट हुए। ये जो तीनों ही नाम है ये किसके हैं? सॉफिस्ट के हुए। ये मानवतावादी थे। जो सॉफिस्ट होते हैं वो मानवतावादी थे। मानवतावादी ये मानते हैं कि मनुष्य के अध्ययन के लिए सर्वोत्तम विषय स्वयं मनुष्य ही हैं। जो मानवतावादी हैं वो यही मानते हैं कि सर्वोत्तम विषय क्या है? मनुष्य ही है। महान सॉफिस्ट प्रोटागोरस का प्रसिद्ध कथन, प्रोटागोरस का फेमस स्टेटमेंट है, मनुष्य सभी वस्तुओं का मानदंड है। इस प्रकार सॉफिस्ट प्रथम व्यक्तिवादी थे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो सॉफिस्ट थे वही प्रथम क्या थे? व्यक्तिवादी, क्योंकि ये मानवतावादी थे। तो इसी से हमें पता चलता है कि जो सॉफिस्ट थे वो क्या थे? प्रथम व्यक्तिवादी थे। यहाँ से क्वेश्चन बनता है। सॉफिस्टों का दूसरा प्रमुख सिद्धांत सत्य की सापेक्षता, reality of truth. Reality of truth के बारे में सॉफिस्ट कहते हैं जो सत्य के प्रति संशयवादी दृष्टिकोण पर आधारित है, जिसका तात्पर्य है निरपेक्ष या परम सत्य जैसी कोई चीज़ नहीं। संशयवादी दृष्टिकोण सॉफिस्टों का दूसरा प्रमुख सिद्धांत है। इसके अंदर ये कहते हैं कि निरपेक्ष या परम सत्य जैसी कोई चीज़ नहीं होती।
अर्थात कोई भी सिद्धांत, अवधारणा, नियम, विचार हर देश, काल, स्थिति में सर्वमान्य नहीं हो सकता। कोई भी नियम है वो सर्वमान्य नहीं हो सकता। जैसा कि Plato के, Plato ने न्याय व दार्शनिक शासक के विचार को निरपेक्ष व अंतिम सत्य बनाता है। जिस प्रकार Plato ने अपने न्याय और दार्शनिक विचार को निरपेक्ष व अंतिम सत्य माना था, उसी प्रकार सोफिस्टों ने ऐसा नहीं माना है। पर सोफिस्ट इसे नहीं मानते, इसे सोफिस्ट नहीं मानते हैं। सोफिस्ट के अनुसार सत्य या शुभ के बारे में विश्वस्त ज्ञान प्राप्त नहीं किया जा सकता है। सोफिस्ट का कहना है कि भाई सत्य और शुभ के बारे में कोई विश्वसनीय ज्ञान प्राप्त नहीं किया जा सकता। यही संशयवाद है, जबकि सुकरात, Plato आदि का मानना था कि द्वंद्वात्मक पद्धति से हम विश्वजनीय सत्य तक पहुँच सकते हैं। ये संशयवाद सोफिस्ट कहते हैं, जबकि सुकरात और Plato का मानना ऐसा नहीं है। वो कहते हैं कि द्वंद्वात्मक पद्धति से हम विश्वजनीय सत्य को तक पहुँच सकते हैं। कौन कहते हैं? ये कहते हैं सुकरात और Plato. ये Plato व अरस्तु की तरह राज्य को प्राकृतिक व स्वाभाविक संस्था नहीं बल्कि कृत्रिम संस्था मानते थे। ये जो सोफिस्ट थे ये Plato और अरस्तु की तरह राज्य को प्राकृतिक या स्वाभाविक संस्था नहीं मानते थे, बल्कि कृत्रिम संस्था मानते थे। Plato और अरस्तु राज्य को क्या मानते थे? कृत्रिम संस्था मानते थे, जिसका निर्माण मनुष्यों ने अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए किया। राज्य सामाजिक समझौते की देन है। इनका मानना है कि राज्य है वो सामाजिक समझौते की देन है। कानून व न्याय प्राकृतिक नहीं है बल्कि राजसत्ता की देन है। कानून और जो न्याय है वो प्राकृतिक नहीं है बल्कि राजसत्ता की देन है। शक्ति ही सत्य है, जैसा कि थ्रेसीमैक्स ने कहा है। थ्रेसीमैक्स का कथन कई बार आता है। न्याय शक्तिशाली का पिछलगु है, ये आया हुआ भी है क्वेश्चन। थ्रेसीमैक्स का ही कथन है, न्याय शक्तिशाली का पिछलगु है, यानी राजा करे सो न्याय, पासा पड़े दो सो दाव। Plato ने अपने संवादों पुस्तकों में इन सोफिस्टों के मत का खंडन किया है। अधिकांशतः Plato ने अपने दो संवाद प्रोटागोरस और जॉर्जियस विख्यात सोफिस्ट आचार्यों के नाम पर ही लिखे हैं। अब Plato की कुछ रचनाएँ हैं, उनके बारे में देख लेते हैं। Plato की पुस्तकें डायलॉग संवादात्मक शैली में। Plato की जो भी पुस्तकें हैं वो एक डायलॉग्स के रूप में लिखी गई हैं। उनकी पुस्तकों का नायक जो होता है वो हीरो होता है, वो होता है सुकरात हैं। सिर्फ लॉज को छोड़कर, सिर्फ लॉज जो Plato की पुस्तक है उसके अंदर उसका हीरो सुकरात नहीं होता है, बाकी सारी पुस्तकों के अंदर उनका हीरो सुकरात होता है, जो उनका गुरु होता है। तीन पुस्तकों रिपब्लिक, स्टेट्समैन एंड लॉज में उसका पूरा राजनीतिक दर्शन समाहित है। तीनों पुस्तकों रिपब्लिक, स्टेट्समैन, लॉज, ये तीनों ही पुस्तकें Plato की हैं और इन तीनों के अंदर उसका पूरा राजनीतिक दर्शन हमें देखने को मिलता है। इन तीनों के अलावा क्रीटो में भी राजनीतिक सिद्धांतों का वर्णन है, ये भी इनकी पुस्तक हैं।
स्टेट्समैन व लॉज सुकरात के प्रभाव से पूरी तरह मुक्त हैं। स्टेट्समैन और लॉज जो पुस्तकें हैं ये सुकरात के प्रभाव से पूरी तरह से मुक्त हैं। अगली पुस्तक है इनकी रिपब्लिक, इसमें दस अध्याय हैं रिपब्लिक के अंदर। इसका उपशीर्षक है न्याय है, अर्थात मुख्य प्रतिपादक विषय इसका न्याय है। रिपब्लिक पुस्तक जो है इसका मुख्य विषय ही न्याय है। इसमें दार्शनिक राजा का वर्णन है, इसमें आदर्श शासक उसके कर्तव्यों का वर्णन है। यह पुस्तक मुख्यतः नीति शास्त्र व राजनीति पर आधारित है। Plato की यह रिपब्लिक जो पुस्तक है नीति शास्त्र व राजनीति पर आधारित है, पर साथ ही इसमें दर्शन शास्त्र, अध्यात्म, मनोविज्ञान तथा शिक्षा शास्त्र भी हैं। यानी कि इसके अंदर शिक्षा शास्त्र पे भी लिखा हुआ है, अध्यात्म में लिखा हुआ है, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र के बारे में भी लिखा हुआ है। अर्थशास्त्र भी है क्योंकि इसमें परिवार व संपत्ति का साम्यवाद है। और अपन कह सकते हैं कि इसके अंदर अर्थशास्त्र के बारे में भी इसके अंदर लिखा हुआ है क्योंकि इसमें परिवार और संपत्तिवाद के बारे में बताया गया है। रिपब्लिक का यूनानी अर्थ पोलितिया है। रिपब्लिक का यूनानी भाषा के अंदर पोलितिया है। पोलिटिया रिपब्लिक का तात्पर्य गणतंत्र नहीं बल्कि राज व्यवस्था है, और पोलिटिया का अर्थ गणतंत्र से नहीं बल्कि राज्य व्यवस्था से है। इस प्रकार पोलिटिया में गणतंत्र भी शामिल है और राजतंत्र व कुलीन तंत्र भी शामिल है। इस प्रकार अगर अपन पोलिटिया वर्ड काम में लेते हैं तो उसके अंदर गणतंत्र भी शामिल है, राजतंत्र भी शामिल है और कुलीन तंत्र भी शामिल है। आदर्श राज्य आइडल स्टेट के बारे में उन्होंने क्या कहा है? आइडल राज्य की व्यवहारिक स्थापना के बारे में Plato स्वयं आशंकित था, इसलिए वो रिपब्लिक में लिखता है कि ऐसे नगर का अस्तित्व विचार जगत में ही है। विचार जगत में ही है। क्या कहा है उन्होंने? रिपब्लिक में लिखा है कि ऐसे नगर का अस्तित्व विचार जगत में ही है, केवल कल्पनाओं में। इसका प्रतिरूप दिव्य लोक में देखने को तो मिल सकता है पर धरती पर विद्यमान है। उन्होंने कहा कि ये एकमात्र कल्पना है, इसके बारे में हमें प्रमाण नहीं मिल सकता है। इस प्रकार आदर्श राज्य बादलों का नगर है न कि धरती का। इस प्रकार उन्होंने कहा कि आदर्श राज्य बादलों का नगर है न कि धरती का। प्रोफेसर डनिंग के अनुसार रिपब्लिक इस कारण से आदर्श राज्य की तस्वीर नहीं देता बल्कि यह एक रोमांस है। डनिंग ने क्या सॉरी दोस्तों, प्रोफेसर डनिंग के अनुसार रिपब्लिक इस कारण से आदर्श राज्य की तस्वीर नहीं देता कि यह एक रोमांस है, बल्कि Plato चाहते थे कि यह भलाई के विचार पर एक वैज्ञानिक आक्रमण की शुरुआत करे।
ये डनिंग महोदय ने ऐसा स्टेटमेंट दिया है। रूसो क्या कहते हैं? रूसो ने इसे शिक्षा शास्त्र पर लिखी श्रेष्ठ रचना कहा है। ये भी कई बार पुस्तकों में आता है एग्जाम के अंदर। रूसो ने इसे शिक्षा शास्त्र पर लिखी श्रेष्ठ रचना कहा है। रूसो ने इसे इसकी प्रतिक्रिया में शिक्षा पर the Emile the Emile 1762 पुस्तक लिखी है। रूसो ने इसके ऊपर एक पुस्तक लिखी है एमाइल। भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन ने रिपब्लिक का रियासत के नाम से उर्दू में अनुवाद किया है। भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति जाकिर हुसैन, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने रिपब्लिक का, Plato की पुस्तक रिपब्लिक का रियासत के नाम से उर्दू में अनुवाद किया है। Plato की कृति रिपब्लिक इतनी महान है कि थॉमस मूर की पुस्तक यूटोपिया, फ्रातोमार्सो कंपेल कंपलेनेला की the city of सन व फ्रांसिस बेकन की the new Atlantis इसी के स्वरूप पर आधारित हैं। Plato की जो रिपब्लिक महान कृति है वो थॉमस मूर की यूटोपिया से, फ्रातोमार्सो कंपेनेला की the city of सन से, फ्रांसिस बेकन की the new Atlantis से आधारित है। राजमर्मज्ञ यह रिपब्लिक के बाद लिखी गई हैं। स्टेटसमैन या अपन इस बुक को कह सकते हैं स्टेटसमैन इंग्लिश के अंदर अपन ने कई जगह सुना है, लेकिन ये वर्ड हिंदी वाला हमने नहीं सुना है। राजमर्मज्ञ ये भी Plato की पुस्तक है। यह रिपब्लिक के बाद लिखी गई है। अगर आपको कई बार क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि कौन सी पुस्तक पहले आई है, कौन सी बाद में आई है, तो ये स्टेटसमैन ये रिपब्लिक के बाद में लिखी गई है। इसमें राज्यों का वर्गीकरण है जो अरस्तु ने स्वीकार किया है। लॉज यह सबसे अंत में लिखी गई पुस्तक है। ये सबसे अंत में लिखी गई, इसमें राजनीतिक और सामाजिक विषयों का व्यवहारिक विश्लेषण है। लॉज में श्रेष्ठ परिषद का उल्लेख है, तीनों की तुलना की गई है। रिपब्लिक में राज्य का मार्गदर्शन दार्शनिक राजा करता है। रिपब्लिक पुस्तक के अंदर राज्य का जो दर्शन है, मार्गदर्शन दार्शनिक राजा करता है। स्टेटसमैन में एक मिश्रित राज्य है। स्टेटसमैन में एक मिश्रित राज्य है जबकि राजनायकों द्वारा चलाया जाता है। लॉज में एक वास्तविक राज्य है जो नियमों व कानूनों द्वारा चलता है। लॉज के अंदर एक वास्तविक राज्य है जो नियमों और कानूनों के आधार पर चलता है। ये वाला स्टेटमेंट आपको अच्छे से देखना चाहिए। इसमें क्या कहा गया है कि रिपब्लिक में एक राज्य मार्गदर्शक राज्य का जो मार्गदर्शन है वो दार्शनिक राजा करता है। स्टेटसमैन यानी कि राजमर्मज्ञ के अंदर ये एक मिश्रित राज्य है जो राजनायकों के द्वारा चलाया जाता है और लॉज में एक वास्तविक राज्य है जो नियमों और कानूनों के द्वारा चलाया जाता है। रिपब्लिक का राज्य आइडियल या यूटोपियन है। यूटोपियन का अर्थ काल्पनिक से है। रिपब्लिक का जो आइडियल राज्य है वो एक काल्पनिक है, स्टेटसमैन में संभावित राज्य है, जबकि स्टेटसमैन पुस्तक के अंदर जो संभावित राज्य हैं, जबकि लॉज के अंदर वास्तविक राज्य हैं। अगर आपसे पूछिए रिपब्लिक पुस्तक के अंदर जो राज्य है वो कैसा है कि आइडियल है या यूटोपियन कह सकते हैं। आइडियल का मतलब अपन कह सकते हैं कि आदर्श राज्य या काल्पनिक राज्य को एक काल्पनिक मानकर उसकी बारे में वर्णन दिया गया है और स्टेटसमैन में एक संभावित राज्य बताया गया है और लॉज के अंदर एक रियल राज्य, वास्तविक राज्य के रूप में कल्प बताया गया है, कल्पना नहीं की गई है। रिपब्लिक के अनुसार शासकों में बुद्धि, साहस, संयम और न्याय के सद्गुण हो। Plato की जो रिपब्लिक है वो कहती है कि शासक में बुद्धि, साहस, संयम और न्याय के सद्गुण हो। स्टेट्समैन के अनुसार शासक को बुद्धिमान, पारंपरिक प्रथाओं व अलिखित देवी नियमों का जानकार होना चाहिए। स्टेट्समैन में उसने कहा है कि भाई शासक को बुद्धिमान होना चाहिए, पारंपरिक प्रथाओं और अलिखित देवी नियमों का ज्ञान भी होना चाहिए, जबकि लॉज के अनुसार शासक को लिखित नियमों और कानूनों का जानकार होना चाहिए। अगला है शासकों को लिखित नियमों का कानूनों का जानकार होना चाहिए। <clears throat> Republic में शासक को गडरिये के तुल्य बताया गया। रिपब्लिक, Plato की रिपब्लिक पुस्तक के अंदर शासक को गडरिये के तुल्य बताया गया है, जबकि स्टेट्समैन में शासक को चिकित्सक के रूप में बताया गया है। The doctor statesman, pilot, the pilot statesman तथा बुनकर की संज्ञा दी गई है। तो ये भी अच्छा यहाँ से क्वेश्चन बनता है। रिपब्लिक के अंदर शासक को गडरी के तुल्य बताया गया है और स्टेट्समैन में शासक को चिकित्सक, पायलट तथा बुनकर की संज्ञा दी गई है। तो अपन कह सकते हैं कि भाई किस बुक के अंदर शासक को चिकित्सक, पायलट या बुनकर की संज्ञा दी गई है, तो वो पुस्तक है स्टेट्समैन, और वो किसकी पुस्तक है? Plato की। रिपब्लिक में तीन प्रकार के राज्य हैं जो उत्तरोत्तर चरणों में आदर्श राज्य का रूप लेंगे। रिपब्लिक के अंदर तीन प्रकार के राज्य हैं। पहला स्वस्थ राज्य, हेल्दी स्टेट, ग्लूकॉन, ग्लूकॉन, ग्लूकॉन ने इसे सूरों की नगरी, सिटी ऑफ पिग्स का नाम दिया गया है। प्रथम जो है स्वस्थ राज्य, हेल्दी स्टेट, इसे ग्लूकॉन ने इसे सूरों की नगरी कहा है। इसमें उत्पादक वर्ग महत्वपूर्ण होता है। इसके अंदर जो होता है उत्पादक वर्ग इंपॉर्टेंट होता है, जो धन की भूख व भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु श्रम विभाजन व विशेषज्ञता को अपनाता है। दूसरा है विलासिता प्रिय राज्य यानी the luxurious state. इसे सैन्य वर्ग महत्वपूर्ण होता है। इसमें सैनिक गंध खोजी कुत्तों की तरह खोते हैं जो धन का पता लगाते हैं, युद्ध करते हैं, अपनी सोफों व मेजों प्लेटों व मिठाई रूपी विलासिता की प्यास बुझाते हैं। अगला है तृतीय न्यायपूर्ण राज्य। तीसरा रिपब्लिक में तीन प्रकार के राज्य बताए गए हैं, हेल्दी स्टेट, लग्जरियस स्टेट और the just state, न्यायपूर्ण राज्य। अंत में आदर्श राज्य तैयार होता है जिसका मार्गदर्शन दार्शनिक राजा करता है। ये इंपॉर्टेंट है। अभी अपन देखते हैं इसकी कुछ अन्य पुस्तकों के बारे में।
हम्म। अन्य पुस्तकों में द सिंपोजियम, इनकी पुस्तक है द सिंपोजियम. यह Plato की एक नाटकीय मज़ेदार पुस्तक है जिसमें प्रेम, इरोस व सौंदर्य का वर्णन है। एकमात्र पुस्तक अपन कह सकते हैं जिसमें नाटकीय मज़ेदार पुस्तक कहा गया है इसको। प्रेम के ऊपर लिखी गई है द सिंपोजियम. मेनो ज्ञान के स्वरूप की चर्चा है इसमें। The apology, इसमें सुकरात पर लगे नास्तिक, नास्तिकता व युवाओं को पथभ्रष्ट करने के आरोपों उनका बचाव किया गया है और सुकरात के मुकदमे का वर्णन अपोलॉजी में किया गया है। गांधी जी द्वारा सत्यवान नाम से इसका गुजराती में अनुवाद किया गया है। गांधी जी के द्वारा द अपोलॉजी का सत्यवान नाम से गुजराती के अंदर इसका अनुवादन किया गया है। फाइडो, इसमें सुकरात की मृत्यु का मार्मिक दृश्य है, साथ ही प्रत्यय का सिद्धांत, आत्मा व उसकी अनश्वरता की चर्चा की गई है। चार्माइडियस, इसमें आत्मज्ञान का विचार पेश किया गया है, अर्थात सुकरात के कथन अपने आप को जानो पर विचार किया गया है। Plato की जो पुस्तक से चार्माइडिस, इसके अंदर सुकरात के कथन अपने आप को जानो पर विचार किया गया है। क्रीटो, इसमें भी अपोलॉजी की तरह सुकरात के जीवन व मृत्यु पर विचार विमर्श किया गया है। परामिनाइडिस, इसमें संवाद में Plato ने अपने थ्योरी ऑफ आइडिया का पुनर्मूल्यांकन किया है, यह ज़्यादा व्यवहारिक वर्णन है। Plato की पुस्तकों के जो पात्र हैं वो कौन-कौन हैं, इसको भी देख लेते हैं अपन। सिफालस, पोलीमार्कस, थ्रेसीमैक्स, ग्लूकॉन, एंडीमेट्स न्याय पर चर्चा करते हैं। ये जो इनके पात्र हैं ये सिर्फ न्याय की चर्चा करते हैं। चार्माइडिस आत्मज्ञान को परिभाषित करने का प्रयास करता है, इनकी बुक जो है आत्मज्ञान को परिभाषित करती हैं। लाइसिस मित्रता के संबंध पर चर्चा करता है और लिज साहस का अर्थ बताने का प्रयत्न करता है। Plato की अध्ययन पद्धतियाँ, उसकी स्टडी मेथड कैसा था उसका। पहला निगमनात्मक पद्धति, डिडक्टिव मेथड, इसे दार्शनिक पद्धति या निष्कर्षणात्मक पद्धति भी कहा जाता है। डिडक्टिव मेथड यानी कि इसे अपन दार्शनिक पद्धति या निगमनात्मक पद्धति भी कह सकते हैं। तो Plato की जो पद्धति थी वो निगमनात्मक, यह पद्धति सामान्य से विशिष्ट की ओर चलती है, अर्थात निष्कर्ष पहले निकाले जाते हैं, विशिष्ट तथ्यों से फिर जोड़ा जाता है। इसमें पहले निष्कर्ष निकाला जाता है और फिर तथ्यों की तरफ पहुंचा जाता है। <clears throat> यह मानक मानपरकवादी नॉर्मेटिव व दार्शनिक पद्धति है। रिपब्लिक में यही पद्धति है और रिपब्लिक जो इनकी पुस्तक है उसके अंदर भी डिडक्टिव मेथड है। अरस्तु की पद्धति इसके विपरीत आगमनात्मक है, जो विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती हैं। ये बात अरस्तु की चल रही है और ये पद्धति निगमनात्मक Plato की है और अरस्तु की पद्धति आगमनात्मक है जो विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती है। उद्देश्य परक Plato और अरस्तु दोनों का, दोनों ने इसका प्रयोग करते हैं, अर्थात प्रत्येक कार्य और प्रत्येक वस्तु का एक लक्ष्य या उद्देश्य होता है। Plato का theory of idea, theory of forms सो उद्देश्य परक पद्धति पर आधारित है, इसी कारण इसे कार्य कारण पद्धति भी कहा जाता है।
साम्यानुरूप या अनुरूपता पद्धति एनालॉजिकल, इस एक चीज़ को पूरी चीज़ से जोड़ना या उसमें समानता के आधार पर तर्क करना, जैसे रखवाली के कार्य में कुत्ता कुतिया में भेद नहीं होता, तो शासनकारी या सैन्य कार्यों में स्त्री पुरुषों में भेद क्यों? उदाहरण स्वरूप रिपब्लिक में वर्णित आदर्श राज्य में तीन वर्ग बताए गए हैं, जिन उनमें कुछ अनुरूपताओं का वर्णन किया गया है। रिपब्लिक पुस्तक के अंदर तीन वर्गों के बारे में बताया गया है। उत्पादक वर्ग, मानव पशु, ह्यूमन कैटल, तांबा, पशु व तांबे से साम्यता उत्पादक वर्ग की है। ये उत्पादकता वर्ग की बात है। सैन्य वर्ग, सहायक वर्ग, हित प्रहरी, चांदी। सैन्य वर्ग को चांदी कहा गया है, उत्पादक वर्ग को तांबा कहा गया है। दार्शनिक राजा या शासक वर्ग गडरिया या चरवाहा कहा गया है। स्वर्ण या गोल्ड से इसकी तुलना की गई है। Plato के दर्शन में उपलब्ध महत्वपूर्ण दृष्टांत व शब्द, एक गुफा का दृष्टांत। Plato के दर्शन के अंदर कुछ महत्वपूर्ण दृष्टांत है, जिसके अंदर एक पहला है गुफा का दृष्टांत, भीतरी आंखें, परछाइयाँ, उदात झूठ, मोची व डॉक्टर, यथार्थ प्रत्ययों की प्रतिछाया। ऐतिहासिक पद्धति, जहाँ रिपब्लिक में निगमनात्मक पद्धति व साम्यानुरूप पद्धति का ज़्यादा प्रयोग है, वहीं स्टेट्समैन व लॉज में ऐतिहासिक पद्धति का भी प्रयोग किया गया है। इसमें Plato ने राज्य के उदय, विकास व पतन को इतिहास के आधार पर ढूंढा है। अगली है द्वंद्वात्मक पद्धति। आपसी तर्क, द्वंद्व और संवाद के माध्यम से किसी निष्कर्ष पर पहुंचना, विरोधी विचारों की टकराहट से उनके असत्य अंश नष्ट हो जाते हैं, युक्ति संगत सत्य शेष रहता है। इसे द्वंद्वात्मक पद्धति का आगे चलकर जर्मन दार्शनिक हेगल ने प्रयोग किया। आगे जाकर ये द्वंद्वात्मक पद्धति को हेगल अपनाता है और हेगल के बाद कार्ल मार्क्स भी इसी पद्धति का प्रयोग करता है। और दूसरा है गुफा का सिद्धांत। गुफा के सिद्धांत के बारे में हम कुछ देख लेते हैं। गुफा के इस दृष्टांत से हम निम्नलिखित शब्दावली को समझेंगे। प्रत्यय का सिद्धांत, आत्मा का परिवर्तन, विभाजन रेखा का उदाहरण, भीतरी आंखें या अंदरूनी आंखें, ज्ञान ही सद्गुण है, प्रतिछाया, ये शब्दावली इस गुफा के सिद्धांत के अंदर दी गई है। Plato की पुस्तक रिपब्लिक में वर्णित गुफा की सीख से संबंधित यह रूपक कथा, इस रूपक कथा में सुकरात Plato के भाई ग्लॉकॉन को आत्मज्ञान के बारे में समझाते हैं। रूपक कथा क्या है? सुकरात कहता है कि एक ऐसी गुफा की कल्पना करो जो भूमि के अंदर बनी हो, जिसका मुंह ऊपर आकाश की ओर खुला हो। बचपन से ही इसमें कुछ ऐसे मनुष्य रहे हैं जिसकी गर्दन व टांगे बेड़ियों में जकड़ी हैं। वे न हिल डुल सकते हैं, न सिर घुमा सकते हैं। वे ऊपर प्रकाश की ओर देख सकते हैं, वे सिर्फ सामने की दीवार में ही देख सकते हैं। उन मनुष्यों की पीठ की तरफ गुफा के दरवाजे पर एक रास्ता है जिससे विभिन्न व्यक्ति, पशु आदि गुजरते हैं। जैसे ही रास्ते से कोई गुजरता है, बाहर की रोशनी की वजह से उसकी परछाई दीवार पर बनती है, जैसे ही कठपुतली के खेल में होता है। क्योंकि उन मनुष्यों ने आज तक सिर्फ परछाइयाँ ही देखी हैं, अतः वे इन परछाइयों को सत्य ज्ञान मान लेते हैं। अगर इसमें किसी मनुष्य को मुक्त कर बाहर प्रकाश में लाया जाए तो उसकी आंखें चौंधिया जाएगी। तो ये इस प्रकार अपन ने देखा है Plato के बारे में आज हम इतना ही देखेंगे Plato के बारे में। इसके तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you and have a nice day.